इस वीडियो का टॉपिक है कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल। आज हम ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करना सीखेंगे जब हमें इसके थ्री साइड्स दिए हुए हों। एक मिसाल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमने एक ट्रायंगल ड्रॉ करनी है जिसकी एक साइड की लेंथ है फोर सेंटीमीटर, दूसरी साइड है फाइव सेंटीमीटर और तीसरी साइड है सिक्स सेंटीमीटर। हम इसको कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम सिक्स सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करते हैं रूलर की मदद से। इसको रूलर या स्केल कहते हैं जिसके ऊपर नंबर्स लिखे होते हैं और ये नंबर सेंटीमीटर्स में हैं। तो सबसे पहले हम सिक्स सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद रूलर को यहाँ से रिमूव कर देते हैं। ये हमारे पास है सिक्स सेंटीमीटर की एक लाइन। हम यहाँ पे सिक्स लिख देते हैं ताकि हमें पता चले ये सिक्स सेंटीमीटर वाली लाइन है। इसके बाद अब हमने फाइव सेंटीमीटर वाली लाइन ड्रॉ करनी है। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम रूलर ले आते हैं और रूलर को यहाँ पे रखिए। इसके बाद यहाँ से हम कंपास को ले आएंगे। इसको कंपास कहते हैं जिसकी एक साइड पे पेंसिल लगती है, दूसरी नोकीली साइड है। अब हमने क्या करना है, इस कंपास को यहाँ से पकड़ के ज़ीरो के ऊपर इसकी जो ये मेटल वाली साइड है, नोकीली साइड है, इसको ज़ीरो के ऊपर रखना है और इस साइड को पकड़ के खींचना है। क्योंकि हमने फाइव सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी है इसलिए हम फाइव सेंटीमीटर तक इसको खींचेंगे। और उसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद इसकी मदद से ये वाला पॉइंट जो है इसका ये फिक्स रखना है, यहाँ से आपने इसको नहीं हिलाना जो नुकीली पॉइंट है। दूसरे पॉइंट से हम पकड़ के एक लाइन ड्रॉ, कर्व ड्रॉ करेंगे इस तरह से। इसी तरह अब उसके बाद हमने फोर सेंटीमीटर की भी लाइन ड्रॉ करनी है। सॉरी, हमने इसके ऊपर ड्रॉ नहीं करनी थी, हम स्केल को हटा देते हैं और इसको यहाँ पे ले आते हैं। हमने क्या करना है, हमने इस लाइन के ऊपर इसको ड्रॉ करना था। तो लाइन के इस साइड पे, इस कॉर्नर पे, इस पॉइंट पे इस नुकीले हिस्से को रख लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे एक हमने कर्व अब इस तरह से ड्रॉ करनी है। आपने लाइन के ऊपर रख के करनी है, मैंने गलती से स्केल के ऊपर रख के किया था। तो लाइन के ऊपर रख के यहाँ पे कर्व ड्रॉ कर दी है। अब इस तरह से ये हम नेक्स्ट काम भी करेंगे। दोबारा से हम स्केल को ले आते हैं। अब स्केल के ऊपर हमने इसको रखना है, कम, इसको अपने यहाँ पे स्केल के ऊपर नुकीले पॉइंट को यहाँ पे रखें। अब हमने क्योंकि फोर सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी, ये पहले फाइव सेंटीमीटर की की थी, तो अब इसको थोड़ा सा हम पीछे की तरफ ले आएंगे। कितना खोलना है, फोर सेंटीमीटर तक हमने अपने कंपास को खोलना है। और यहाँ पे खोलने के बाद अब इससे हमने लाइन ड्रॉ करनी है। स्केल को यहाँ से हटा देते हैं, कंपास का ये वाला सिरा इस पॉइंट पे रख देंगे और इसके बाद अब हमने एक लाइन ड्रॉ करनी है, इस कर्व ड्रॉ करनी है, सॉरी, इस तरह से। आपने इस तरह से कर्व को ड्रॉ करना है कि वो पिछली कर्व को इंटरसेक्ट करे। जैसे इस पॉइंट पे पिछली कर्व को कट कर रही है, अब हम स्केल की मदद से इसको ज्वाइन करेंगे। अगर हम देखें स्केल को रख के इस साइड पे, तो यहाँ इस पॉइंट से जहाँ से इंटरसेक्ट कर रही है, इस पॉइंट से लाइन ड्रॉ करें तो ये लाइन हमें वैसे भी नज़र आ रही है कि फाइव सेंटीमीटर की ये लाइन है, यहाँ पे फाइव है। अब स्केल को दूसरी तरफ रख के भी ड्रॉ करें तो स्केल की मदद से दूसरी साइड को भी ज्वाइन कर लेते हैं, साथ साथ मेजर भी करके देख लेते हैं। इसको ज्वाइन करें पहले, इस तरह से हम पेंसिल से लाइन लगा देते हैं। तो ये हमारे पास फोर सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ हो गई है। हम इसको यहाँ से देख भी सकते हैं, ये बिल्कुल फोर सेंटीमीटर की लाइन है। अब स्केल को हम यहाँ से हटा देते हैं तो ये हमारे सामने एक ट्रायंगल बन गया। ये सिक्स सेंटीमीटर था, ये कितना था? तो इस तरह से हमने तीन साइड्स के साथ ट्रायंगल ड्रॉ कर ली है। तो आज हमने सीखा कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल के बारे में।